बीजेपी की इस समय हर राज्य से मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। जहां राजपूतों ने बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल के रखा है, तो वहीं बीजेपी के नेताओं की बयानबाजी लगातार पार्टी की मुश्किलों को बढ़ाने में लगी हुई है। इस बार कोई और नहीं बल्कि एमपी के मुखिया मोहन यादव की नाराजगी ने विपक्ष को बीजेपी को घेरने का मौका दे दिया है। तो क्या है पूरा मामला, देखिए इस रिपोर्ट में।
तीसरे चरण में मध्य प्रदेश के भिंड में मतदान होने हैं। ऐसे में बीजेपी लगातार रोड शो और रैलियां करने में जुटी हुई है। इसी क्रम में एमपी के मुखिया भिंड की लोकसभा सीट से उम्मीदवार संध्या राय का नामांकन भरवाने और उनके लिए प्रचार करने के लिए भिंड पहुंचे, लेकिन सीएम मोहन यादव नाराज होकर बीच रोड शो को छोड़कर निकल गए, जिसके चलते उनका ये रोड शो फ्लॉप शो में बदल गया। दरअसल हुआ ये कि सूबे के मुखिया जिस रथ पर सवार होकर रोड शो कर रहे थे, उसने बीच रास्ते में ही धोखा दे दिया, जिस कारण सीएम का रोड शो बीच में ही रुक गया। हालांकि इस दौरान सुरक्षा कर्मियों ने भी रथ को धक्का देकर आगे बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन रथ नहीं चल पाया और वहीं खड़ा रह गया। और सीएम साहब ने दूसरे वाहन से जाने की बजाय बीच रास्ते में रोड शो को छोड़कर भागना ही मुनासिब समझा। वहीं जब सीएम साहब के नाराज होकर यूं बीच में रोड शो छोड़कर चले जाने पर सवाल उठने लगे, तो बीजेपी प्रत्याशी संध्या राय ने सफाई देते हुए कहा कि ये एक टेक्निकल प्रॉब्लम है, मशीन है, इसीलिए खराब हो जाती है। सीएम नाराज नहीं है, उन्हें कोई आवश्यक कार्य था, इसीलिए वह जल्दी चले गए हैं। आपको बता दें कि इससे पहले भी हाल ही में भिंड में एक संयुक्त भाजपा मोर्चा का कार्यक्रम हुआ था, वह भी फ्लॉप दिखाई दिया था, क्योंकि इस कार्यक्रम में निर्धारित कार्यकर्ता तो छोड़िए बेहद कम संख्या में बीजेपी के ही कार्यकर्ता पहुंचे थे, जिसकी वजह से खुद लोकसभा प्रत्याशी संध्या राय ने कार्यक्रम से दूरी बना ली थी। इतना ही नहीं, इससे पहले भी कार्यकर्ताओं ने और बीजेपी समर्थकों ने संध्या राय को लेकर उन्हीं के सामने अपनी नाराजगी भी प्रकट की थी। तब संध्या राय स्वयं अपने समर्थकों को मनाती हुई नजर आई थी, जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। DB Live की रिपोर्ट।